इदि आप सोसल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं लाइक, फेस्बूक, वाटसअब, ट्वीटर ऐसे में आप कभी न कभी चैट के दोरान कुछ वर्ट्स आप से कुछ लोग ऐसे कर देते हैं जिसको लेकर आप कन्फ्यूज हो जाते हैं जैसे की आप के लिए है आज की वीडियो को देखने के बाद आप जो इंटरनेट पर आप भी थोड़ा सा स्मार्टी चैट कर पाएंगे दूसरों के साथ और जिसका मतलब कि वहल वही लोग जान पाएंगे जो आप इंटरनेट पर एक्टिव रहते हैं या फिर घंटो अपना सोसल मीडिया पर टाइम भी दाते हैं तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आपको यह पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और सेयर कर देना हलाकि मैं स्टेडियो टेक्स एलेटेड वीडियो अप्लोट करता रहता हूं तो थोड़ा मुझे यह इंटरस्टिंग टॉपिक लगा तो मैंने सोचा कि क्यो ना जो है हम इसके बारे में कुछ डिसकस करते हैं तो चलिए आज इकी यूडियो को स्टार्ट करते हैं सीधी बात नुबकवास तो पहले यहां पर वर्ड्स है वाट्सब आपको पता होगा वाट्सब का मतलब होता है क्या चल रहा है यसका भाता समेज इसक मतलब होता है अगले वर्ड्स की तब यहां पर ज Ε् सिह देख सकती है इसका मतलब होता है π्लीज यहनि यसे आपको यूस करना है आप करते होगे चैट के दौरान तो आप simple सा जो है plz use करेंगे तो जो बंदा है इंटर्ट पर अगर वो active रहता है तो simple सा समझ जाएगा कि आप क्या कहना चाह रहे है तो चलिए next words की तरफ बढ़ते हैं तो जिसे कि आपको पता होगा hate नार्माल बहुत से लोग इसका use करते हैं तो hate को जो है short form में h8 लिखा जाता है जिसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो h8 use किया जाता है ठीक है तो चलिए बढ़ते हैं अगले words की तरफ तो अगला words यहाँ पर है exo exo अब यह words क्या है इसको आपने बहुत कम देखा होगा लेकिन यह western culture में जो है काफी पाफुलर है हराकि इंडियन culture में उतना use अभी नहीं होता लेकिन इसका simple सा मतलब होता है hugs and kisses आपको पता होगा hugs का मतलब होता है आलिंगन करना किस का मतलब चुम्बन करना तो simple से इसका मतलब होता है hugs and kiss यानि कि simple में short form में इसको जो है exo exo use किया जाता है चैटिंग के दौरान तो चलिए आप दूसरा words देखते हैं यानि कि next word हमारा है np, np का मतलब होता है no problem आपने बहुत chat पे use किया होगा तो simple से start form में आप np लिख सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं next words की तरफ btw btw का क्या मतलब होता है तो simple से इसका मतलब होता है by the way जैसे कि आपने chat के दौरान पर जो है बहुत इसको use किया होगा जैसे कि बहुत से लोग इसको chat की दौरान पर use करते हैं तो btw का मतलब होता है by the way ठीक है? वैसे भी हिंदी में वैसे भी होता है तो यहाँ पर next word है g j g j का मतलब होता है good job जैसे कि आपने देखा होगे आप chat के दौरान यूज़ करते होगे तो simple से आपको पूरा words नहीं लिखना है तो आप good job को g j लिख सकते हो अगर वो इंटरनेट पर active रहता है तो simple से जान जाएगा इसका मतलब क्या होता है bc next word है bc bc का मतलब होता है because आपको मैं बता दू कि یہ mc bc नहीं है because, meaning bc का मतलब इहां पर vikaz होता है vikaz का हिन्दी मतलब क्यों कि वोता है बहुत से लोगं use करते है Praia frequently use किया जाता है bc का मतलब simple से आपकर vikaz होता है हलाकि indian, a people काफी creative होते है काफी innovative होते है वेस्टन कल्चर में बहुत इसका यूज कि जाता है बी आई बी का मतलब होता है बाई भाई जैसे कि आपको पता है जब किसे आप अलविदा लेते हैं तो आप बाई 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 बोलता है सिंपल से यह वही है बी आई बी और चलिए नेक्स वर्ट की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स वर्ट यहाँ पर है हमारा ओम जी अलाकि इसको तो कौन नहीं जानता होगा सबी लोग जानते हैं तो इसका मतलब होता है ओमाई गॉड्ट को सिंपल सा ओम जी स्वार्ट फर में लि कोई वर्ट से तो प्लीज आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिए आई विल ट्राइट हो मैं बेस्ट कि मैं उसको जो है कबर करूं या फिर नेक्स वीडियो में डिसकर संग करेंगे हादाकि हम अपने चैनल पर स्टडी और टेक्स एलेटीड प्लस रियल लाफ कि वीडियो प्लट करते रहते हैं तो आई होप सो कि आपको पसंद आएगा अगर पसंद आ तो शुड़ों को लाइक सब्सक्राइब और एंटी वाल ऐकन को प्रिस करना मत बूलेगा तो मिलते हैं आप से नेक्स फोडिम को जैसे इंटरस्टिंग आपक्स आप देख देख झाल झाल